Archangel Michael सारे आर्केंजल्स में से सबसे ज़्यादा सुपर पावरफुल माने जाते हैं। हम ये मानते हैं कि वो ईश्वर के सबसे करीब हैं और उनसे की गई प्रार्थनाएं तुरंत स्वीकार होती हैं, पूरी होती हैं। Archangel Michael को हम अपनी प्रोटेक्शन के लिए बुला सकते हैं, अपनी विशेस के लिए बुला सकते हैं, उनको हम कॉल कर सकते हैं मिरेकल्स के लिए, क्योंकि वो इतने पावरफुल हैं। Archangel Michael का जो स्वॉर्ड है उसमें से जो ब्लू लाइट निकलती है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मानी जाती है। अभी इस ब्लू कलर से रिलेटेड ही कुछ रिचुअल आप कर सकते हैं Archangel Michael से जब आपको इंस्टेंट हेल्प चाहिए या आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ में कोई miracle हो, ठीक है। आ, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने पॉजिटिविटी और कितने विश्वास के साथ चीज़ें या रिचुअल करते हैं, क्योंकि आप जब कनेक्ट कर पाते हैं डिवाइन पावर से तभी डिवाइन आपकी हेल्प करेंगे और आपको सुनेंगे। ओके, सो ये क्या है Archangel Michael के लिए मैंने ब्लू कलर बोला। ब्लू कलर का मतलब ही होता है एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत, हीलिंग आपके लिए, एक स्ट्रेंथ मिलना, इंट्यूशन पावर का जागना, आपके लिए सब कुछ पॉजिटिव होना। ब्लू का मतलब ही है कि सब कुछ पॉजिटिव एंड सब ठीक है, अभी सब शांत है, अभी सब कुछ हो सकता है, एक होप जगाती है ब्लू लाइट। ओके, सो अभी उस ब्लू को ही आप दिमाग में रख करके Archangel Michael से प्रे कर सकते हैं, उनका ये छोटा सा रिचुअल कर सकते हैं आप लोग। Archangel Michael से प्रे करने के लिए अगर आपके पास ब्लू कलर का कैंडल है तो बहुत अच्छी बात है, आप उसको जला के बैठ सकते हैं। जनरली नहीं होता ब्लू कलर्स या कलरफुल कैंडल्स अवेलेबल नहीं होते, उस टाइम पे आप वाइट कैंडल ले लीजिए, उसी को जला लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, शर्त इतनी है कि आपको एक पेपर लेना है, उसके ऊपर ब्लू कलर से बड़ा सा सर्कल बनाना है। इस सर्कल के बीच में ही आप अपनी मोमबत्ती को जलाएंगे। ब्लू पेन हमेशा अवेलेबल रहता है और आप अपने लेफ्ट हैंड पे आ, अपने पूरे के पूरे पाम पे कहीं पे भी एक छोटा सा ब्लू कलर का डॉट बनाएंगे। ओके, ये डॉट सिग्निफाई करेगा कि आप Archangel Michael से कनेक्टेड हैं। ये डॉट हमेशा आपके हाथ पे रहेगा। जब भी जैसे हम नंबर्स लिखने के लिए बोलते हैं कि नंबर्स अगर इरेज हो जाते हैं तो वापस से पेन लीजिए, वापस से डार्कन कर लीजिए, उसी तरह से इस डॉट के साथ आपको करना है। जब भी आपके हाथ से ये डॉट मिट जाता है, वापस से ब्लू पेन लेंगे और वापस से एक डार्क सा डॉट बना लेंगे। ये डॉट आप लोगों को Archangel से कनेक्टेड रखेगा। नाउ क्योंकि हम Archangel Michael से miracle के लिए प्रेयर कर रहे हैं, Life में जब कुछ स्टक होता है, लगता है कि कोई कुछ ऐसा हो जाए, कोई miracle हो जाए कि हमारी विश मैनिफेस्ट हो जाए, रास्ते से ब्लॉकेजेस निकल जाए, परेशानियां ख़त्म हो जाए, ठीक है। अब जिनके पास ब्लू स्टोन्स हैं, ब्लू CRYSTALS हैं, लाइक आपका लैपिस हो सकता है, सोडलाइट हो सकता है, ब्लू टाइगर्स आई हो सकता है, ब्लू एपेटाइट हो सकता है, इनमें से कोई भी स्टोन्स CRYSTALS के या ब्लू कलर के और भी बहुत सारे CRYSTALS हैं, वो अगर अवेलेबल हैं तो आप उन CRYSTALS को हाथ में लेकर के आप Archangel Michael का प्रेयर करेंगे। पेपर आपने सर्कल बना करके रखा है, उसके ऊपर आप कैंडल जला लोगे, किसी भी कलर का जला सकते हो, ब्लू है तो बहुत अच्छा है। जला करके आराम से बैठें, आंखें बंद करें। अगर आपके पास CRYSTALS हैं तो CRYSTALS को निकाल करके अपने हाथ में रख लें, अच्छे से हाथ में रख करके आंखें बंद करके बैठें और फिर आप पहले तो Archangel Michael को विजुअलाइज करें, अपनी लैंग्वेज में उनको पुकारें, सिंपल बोलें Archangel Michael I call on you, Archangel Michael I call on you, Archangel Michael I call on you. इस चीज़ को आप रिपीट करते रहें ताकि Archangel आपसे कनेक्ट कर पाएँ और आपकी आवाज़ सुन पाएँ। ओके, इसके बाद फिर थोड़ी देर शांति से बैठेंगे। फिर आप Archangel Michael से अपनी जिस भी परेशानी के लिए, विश के लिए प्रार्थना करना चाहते हैं वो आप करनी शुरू करेंगे। आप उनसे अपनी भाषा में, अपनी लैंग्वेज में रिक्वेस्ट की तरह प्रेयर कीजिए कि वो आपको हेल्प करें, आपकी परेशानी से निकालें या फिर आपकी जो भी विशेष है उसको मैनिफेस्ट करने में आपकी मदद करें। इस तरह की प्रार्थना करने के बाद आप Archangel Michael को thank you बोलेंगे, ग्रैटिट्यूड शो करेंगे। मैं कोई रिटर्न प्रेयर नहीं दे रही हूँ, आप अपनी लैंग्वेज में प्रे करेंगे, बहुत सिंपल। आपको सिर्फ प्रेयर स्टार्ट करने से पहले कम से कम 11 टाइम्स आप Archangel Michael को कॉल करेंगे। सबसे पहले Archangel Michael I call on you, Archangel Michael I call on you. इस तरह से 11 टाइम्स बोलने के बाद आप अपना पेन लेंगे, अपने लेफ्ट हैंड पे, अपनी हथेली पे कहीं पे भी एक छोटा सा डॉट बनाएंगे। ओके, ये डॉट सिग्निफाई करेगा कि आप Archangel से कनेक्टेड हैं और ये डॉट को आप बना के रखें। आप चाहें तो थोड़ा सा बड़ा बना सकते हैं। ओके, और वो डॉट आपके हाथ पे हमेशा रहेगा। इस डॉट को आप डेली बनाएं, रोज़ाना। अगर आप हैंड वॉश करते हैं, रब हो जाता है तो भी आप पेन लें और वापस इसको थोड़ा प्रोमिनेंट बना के रखें। Archangel आपसे कनेक्टेड हैं, जब आपकी विश फुलफिल हो जाए, miracle आपके लाइफ में हो जाए, तब फिर आप इस डॉट को बनाना बंद कर दें। तब तक के लिए एक छोटा सा डॉट बनाना है प्लीज़, लेकिन इसे बनाएं ज़रूर। ओके, Archangel Michael के लिए रोज़ाना आप उनको याद भी करें। जब भी आप ये डॉट देखें आपको उनसे अगेन बोलना है Archangel Michael I call on you, ठीक है। और फिर अपनी जो भी रिक्वेस्ट है, जो भी प्रेयर है, उसको ज़रूर आप उनसे करें। Archangel Michael बहुत पावरफुल हैं, आप सबकी विशेस डेफिनेटली मैनिफेस्ट करेंगे। ये जो कैंडल रख के करने वाला रिचुअल है, ये किस वक्त करना है? किसी भी वक्त, किसी भी दिन कर सकते हैं। Miracle की ज़रूरत हमें कभी भी पड़ सकती है, तो इसलिए मैं कोई दिन वार में इसको स्पेसिफाई नहीं कर रही हूँ। सिर्फ ब्लू कलर का ध्यान रखना है। जो भी सर्कल रहेगा ब्लू कलर का, कैंडल अगर ब्लू मिल जाता है अच्छी बात है, डॉट रहेगा ब्लू कलर का। आप इसे फर्श पे बैठ के कर सकते हैं, ध्यान से करें क्योंकि उस सर्कल के बीच में आप कैंडल जला रहे हैं तो पेपर है नीचे, जलने के पूरे आसार रहते हैं, इसलिए बहुत केयरफुली आपको करना है। और जैसे ही आपने प्रेयर की, मुश्किल से दो मिनट भी नहीं लगेगा आपको ये रिचुअल करने में। और ये करने के बाद आप मोमबत्ती को बुझा के रख देंगे।
पेपर जो इसमें आपने सर्कल बनाया है इसको आप फोल्ड करके अपने पास रखेंगे। आप चाहें तो फिर से इसको इस सेम प्रक्रिया को रिपीट कर सकते हैं और फिर से बैठ करके आप प्रेयर कर सकते हैं। अगर इस पेपर की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है तो आप इसे जला करके डिस्पोज कर सकते हैं। ओके सो ये छोटा सा रेमेडी है, छोटा सा रिचुअल है Archangel Michael के लिए कि वो कुछ miracle करें आपके लिए इंस्टेंटली। उसके लिए ये छोटा सा स्पेल आप ज़रूर करें। And yeah that's all, thank you so much.